मुंबई के जीयो कॉन्वेंशन सेंटर में आयजित हुई WPL के ओक्षन में शेफाली वर्मा दिल्ली की टीम में शामिल हो गई बता दें कि WPL के पहले सीजन को लेकर ओक्षन मुंबई में आयजित हुई इसी में शेफाली वर्मा को दिल्ली की टीम ने अपने टीम में शामिल कर लिया शेफाली वर्मा दो करोड रुपे के साथ ही दिल्ली की टीम में खेलते भी नज़र आएंगी चार मार्स से शुरू उने वाले WPL के पहले सीजन में शेफाली वर्मा दिल्ली की टीम में होंगी और टीम के लिए ओपनिंग करते भी नज़र आएंगी शेफाली की बात करें तो वह इस वक्त भारती टीम की ओपनिंग बलेबाज इसके लावा हाल ही में हुए अंडर 19 टी 20 विश्व कप में उनकी कपतानी में भारत ने वर्ल्ड कप अपने नाम किया है शेफाली वर्मा पर सभी की नज़रे थी ऐसे में दिल्ली की टीम ने शेफाली को आखरकार अपने टीम में शामिल किया शेफाली के लिए दिली के टीम ने काफ़ी इंतजार किया और लगतार सभी टीमों को पठारते हुए अपने टीम में उन्हें शामिल कर लिया है बता दें कि शेफाली वर्मा का रिगॉर्ड काफ़ी शानदार है भारत के लिए अंडर 19 विश्व कप में कप्तानी के तोर पर उन्हें ने महिला किरकेट टीम के इतिहास की पहली ट्रोफी भी टीम को जिताई है ऐसे में अब एक बार फिर डबलू पील में भी उन पर सभी की नजरे होंगी इसके लावा शेफाली वर्मा इस वक्त साउथ अफरीका में आयजूत हो रहे सीनियर टीम के टीटूटी विश्व कप में महिला टीम का हिस्सा है